दोस्तों फानले आप लोगों के सामने है उप्पो का एथिरी प्रो जो जबर्दस वर्जन दोहजर चोबिस का है सबसे अच्छे चीजे हैं यह 12GB RAM के साथ है और यह launch date बता दूं कि यह 12 April को होने वाले हैं बतलब as a globally level पर कह सकते हैं लेकिन जो आपके सामने है यह इसकी जो features है इस प्रफिकेशन से काफी कुछ दिल्चस्प है जैसे की Oppo A3 Pro में आपको डिस्प्ले 1080 पिक्सल रिजलेशन के साथ है 6.70 इंच की 3D AMOLED डिस्प्ले पर लॉंच हुआ है और यह बतारों में आपको जो पिछले वर्जन में A2 Pro की थी उसी का सक्सेसर रिब्रेंड वर्जन हो सकता है और साथी में 120 हर्डेस का रिफ्रेस रेट है 240 हर्डेस का सेंप्लिंग रेट है और 950 निर्स की ब्राइटनेस का सपोर्ड करती है और जहां तक प्रोसेसर की बात करें तो 13 पर आया था यह एंड्रॉइड का यह मुबाइल और जिसमें प्रोसेसिंग के लिए 2.6 गेका पर रन करने वाला मेडिया टेक डैमेंसिटी 7050 अक्टाकॉर प्रोसेसर पर लॉंच किया जाया सकता है जो की सेम प्रोसेसर आपको एटू में भी मिला हुआ था और एक्सपेंशन टेकनोलजी के हिसाब से जो की लैस है और यह टेकनिक के चलते फोन की फिसकल रेम में 12GB वर प्राइमरी सेंसर है और जो की इसमें बताया जा रहा है कि अगर हम इसको 666 करके 12GB रेम एक है फिर उसके बाद जो 12GB रेम है प्लस आपको एक वर्चोल रेम मिलती है 12GB मतलब मिला के 24GB रेम का हो जाएगा कैमरी की यूनिट की बात करें तो इसमें 64MP का प्राइमरी सेंसर है जो कि 2.4 अपरचर वाला 2MP का पोट्रेट लेंस मौजूद है सेल्फी वीडियो कॉलिंग के लिए एक 2.0 अपरचर वाला 8MP का फ्रंट कैमरा सपोर्ट करता है पांचर में इसकी बैटरी के साथ है जो कि काफ़े इंडरेस्टिंग है और यह बताया जा रहा है कि आपको चार्ज करने के लिए 67W का फास अर्जिंग का सपोर्ट है और हलाकि यह तो थी आपको एटूब की फीचर इस परचेशन जो कि बताया जा रहा है कि यह आपको 12 अप्रेल को लॉंच कर दिया जाएगा और यह आपको कहीं ने कहीं चीन में लॉंच होते हुए दिखेगा कंपड़ी ने दो पर दो बज़े के 30 मिनिट तक एक इवेंट पर फसंद आजाए प्रीजब लाइक करना शेयर करना मिलता हूं मैंसे नेख वीडियो में अब तक के लिए टेक केर